वीवो अपने T3X 5G smartphone को लॉन्च कर रहा है और उसके साथ ही दोस्तों काफी सारे दोस्तों की डिमांड आ रही थी। हालांकि मैंने इसका कंपैरिजन किया था P1 smartphone के साथ, realme p1 smartphone के साथ। अभी काफी सारे दोस्त कह रहे थे कि भाई स्मार्टफोन का कंपैरिजन करो T2X 5G smartphone के साथ। कहीं ना कहीं दोस्तों उनके माइंड में I think ये क्वेश्चन होगा कि भाई क्या कुछ डिफरेंस देखने जाता है, क्योंकि टू टी टू एक्स का ही सक्सेसर है T3X 5G smartphone. तो दोस्तों आज हम दोनों स्मार्टफोन के बीच में कंपैरिजन करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदना है तो वो कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट देखने जाता है और टी टू एक्स की आ, में क्या कुछ ऐसा अपग्रेड किया गया है T3X के अंदर। ठीक है, तो वीडियो काफी मजेदार होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Vivo T3X 5G smartphone की अगर मैं बात करूं तो ये स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा भाई तेरह हजार के अंदर, शुरुआती प्राइसिंग के अंदर ये स्मार्टफोन देखने को जाएगा। चार जीबी रैम वाला फर्स्ट वेरिएंट हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। अभी बात करते हैं दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की, और स्पेसिफिकेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो सबसे पहले इन दोनों स्मार्टफोन के लुक एंड डिजाइन से बात करते हैं। लुक एंड डिजाइन की बात करूँ तो Vivo T2X 5G smartphone में देखने को मिल जाता था बैक में प्लास्टिक बैक के साथ, जहां पर ड्यूल कैमरा सेटअप हमें देखने को मिल जाता था। थोड़ा बॉक्सी डिजाइन हमें यहाँ पर दिया गया था। फ्रंट साइड में आते हैं तो यहाँ पर ड्यू ड्रॉप नोच वाली डिस्प्ले देखने को जाती थी, जो कि आईपीएस एलसीडी पैनल के साथ देखने को मिलती है। सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को जाता है। बैजेस की मैं ये नहीं कहूंगा कुछ ज्यादा ही कम है, चीन में थोड़े हालांकि ज्यादा बैजेस आपको देखने को जाएंगे, अदरवाइज ठीक है। डिस्प्ले ब्राइटनेस की बात करूं तो सिक्स फिफ्टी निट्स तक की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। ओवरऑल अगर मैं बारह तेरह हजार के अंदर ही टी टू एक्स देखने मिलता था और उस प्राइसिंग के हिसाब से अगर मैं टी टू एक्स की बात करूं कि कैसा स्मार्टफोन, तो ठीक स्मार्टफोन ही में देखने जाता है, इतना कुछ खास तड़कता भड़कता देखने को नहीं मिलता था। प्राइसिंग के हिसाब से ओके ही डिस्प्ले हमें देखने को मिल जाती थी। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ T3X 5G smartphone की, तो यहाँ पर बैक में भाई अगेन प्लास्टिक बैक ही देखने को मिल जाता है, ग्लोजी बैक यहाँ पर देखने को जाता है। कुछ टेक्सचर्स हैं वो यहाँ पर ऐड किए गए हैं वीवो की तरफ से। बैक में ड्यूल कैमरा सेटअप हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है, थोड़ा बॉक्सी डिजाइन है यहाँ पर भी। और फ्रंट साइड में आता हूँ तो एक बड़ा चेंज ये है कि यहाँ पर मिड पंच होल डिस्प्ले देखने को जाता है और एज टू कंपेयर करें टी टू एक्स से यहाँ पर बेजल्स थोड़े कम यहाँ पर कर दिए गए हैं। यहाँ पर रिफ्रेश रेट है वो भी अच्छा देखने जाता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को जाता है एंड वन थाउजेंड नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस देखने को जाती है। Overall screen to body ratio यहाँ पर काफी अच्छा देखने को जाता है। हैंड्स ऑन फील है स्मार्टफोन की काफी अच्छी है। देखो यार बैक का डिजाइन आप बता देना आपको कौन से स्मार्टफोन का अच्छा लगा, लेकिन अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो no doubt T3X 5G smartphone की डिस्प्ले थोड़ी अच्छी कर दी गई है। जैसे उसमें भाई रिफ्रेश रेट है उसको थोड़ा इंप्रूव कर दिया गया है। दूसरी बात वहां पर जो ब्राइटनेस है उसको थोड़ा बढ़ा दिया गया और थोड़े बेजल्स को कम कर दिया गया है। यानी ओवरऑल भाई थोड़े बहुत चेंजेस वहां पर जरूर किए गए हैं। बात करते हैं दोस्तों दूसरी सबसे बड़े कैमरा की। भाई कैमरा कौन से स्मार्टफोन में अच्छा देखने मिलता है? कैमरा की बात करूं तो T2X 5G smartphone में ड्यूल रियर कैमरे के साथ देखने जाता है, जहां पर प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी है 2 मेगापिक्सल का, सेल्फी है 8 मेगापिक्सल की देखने जाती है। दूसरी तरफ अगर मैं T3X 5G smartphone की बात करूं तो as it is number wise same camera देखने जाता है।
50 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा, जिसमें प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी है 2 मेगापिक्सल का, सेल्फी है 8 मेगापिक्सल की। नंबर्स वाइज दोस्तों काफी सारे दोस्तों को लगेगा कि सेम स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है, आई मीन सेम नंबर्स देखने को मिल रहे हैं तो सेम कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाती है, ऐसा नहीं है। हालांकि भाई ऐसा भी नहीं है कि जमीन आसमान का फर्क देखने को जाता है या वीवो ने बहुत बड़े चेंजेस के साथ T3X निकाला कैमरा वाइज, ऐसा बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता। लेकिन कुछ नए एक्स्ट्रा फीचर्स दोस्तों यहाँ पर T3X के अंदर यहाँ पर लाए गए हैं, जिससे कि इस स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी है थोड़ी ही इंप्रूव यहाँ पर हो जाती है। सैंपल्स के लिए मैं आपको कुछ कैमरा सैंपल्स दोनों स्मार्टफोन के दिखा देता हूं, जिससे आपको थोड़ी ही हेल्प हो जाएगी इन दोनों स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी को जांचने में, ये पता लगाने में कि क्या कुछ आपको इन दोनों स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी में देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अगर आप दोनों स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी को भी देखोगे तो नो डाउट जो Vivo T3x smartphone की कैमरा क्वालिटी है मच बेटर है T2X 5G smartphone से। बाकी आपको कौन से स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी अच्छी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस की। देखो हमने डिस्प्ले देखा, कैमरे देखा, वहां पर थोड़े थोड़े चेंज देखने को जाते हैं, लेकिन अगर मैं स्पेशली बात करता हूँ परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर सिर्फ नाम का ही डिफरेंस देखने को जाता है, रियलिटी में कोई ज्यादा बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ Vivo T2X 5G smartphone की, तो ये स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 चिपसेट के साथ, एंड्रॉइड 13 के साथ जो है स्मार्टफोन आया था। जबकि बात करता हूँ T3X 5G smartphone की, तो ये स्मार्टफोन स्नैपड्रैगन के 6 जेन 1 चिपसेट के साथ देखने जाता है और ये एंड्रॉइड 14 के साथ देखने जाता है। दोनों के ही यहाँ पर मैं एंटूटू बेंचमार्क स्कोर यहाँ पर अगर आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पर आप, आपको कोई बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। मैं आपको दोनों के ही AnTuTu benchmark score side by side दिखा देता हूँ, गीक बेंच स्कोर है वो भी यहाँ पर साइड बाय साइड दिखा देता हूँ। और यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो कोई ऐसा बड़ा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, कुछ थाउजेंड तक का ही आपको डिफरेंस देखने मिलेगा। और रियलिटी में अगर आप दोनों स्मार्टफोन को हाथ में लेकर यूज करोगे तो आपको वो डिफरेंस भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। यानी कुल मिलाकर अगर मैं बात करता हूँ परफॉर्मेंस की तो नो डाउट यार दोनों ही स्मार्टफोन सेम परफॉर्म करते हुए देखने को मिल जाते हैं। फाइनली अगर मैं Battery की बात करता हूं तो हाँ बिल्कुल Battery में हमें थोड़े चेंजेस देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि T2X है वो हमें 5000 mAh की Battery के साथ मिला था, 18 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ एक मिला था। जबकि बात करता हूं T3X 5G smartphone की तो ये 6000 mAh की Battery के साथ देखने मिला है, ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ देखने मिला है। यानी भाई जो Battery बैकअप है वो तो यहाँ पर इंप्रूव किया ही गया है, Battery बैकअप तो अच्छा मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो चार्जिंग स्पीड है वो भी थोड़ी यहाँ पर इंप्रूव कर दी गई है। तो ये थी दोस्तों सारी चीजें दोनों स्मार्टफोन के बारे में जो कि मैंने आपको बताई। I think आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और इन सबको देखने के बाद आपके माइंड में भी आ गया होगा कि आपको कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए T2X और T3X में से। फिर भी अगर आपको नहीं लगता तो मैं आपको बता दूं दोनों स्मार्टफोन वैसे ठीक है यार। T2X जब लॉन्च हुआ था उस प्राइसिंग के हिसाब से अच्छा था, लेकिन T3X अब जिस प्राइसिंग में आया उस हिसाब से अच्छा स्मार्टफोन है। लेकिन फिर भी अगर बात आती है इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदने की कि हमें कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन हमारे लिए बेस्ट हो सकता है, तो no doubt T3X 5G smartphone थोड़ा बेटर है। थोड़े इंप्रूवमेंट यहाँ पर किए गए हैं, जैसे डिस्प्ले में थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट है, कैमरा में, परफॉर्मेंस में, Battery में, मतलब हर सेगमेंट में कुछ ना कुछ यहाँ पर वीवो ने अपने स्मार्टफोन के अंदर इंप्रूवमेंट किया है। तो आपको कैसा लगा ये स्मार्टफोन आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद दोस्तों।